फर्रुखाबाद में अतिक्रमण हटाओ प्रोग्राम की शुरुआत में सभी खुशी खुशी अपना मौन समर्थन दे रहे थे। तब सभी खामोश थे। रेलवे रोड पर तोड़फाड़ के समय सब आश्वस्त थे कि शायद नेहरु रोड, लोहाई रोड व किराना बाजार बच जाएगा। फर्रुखाबाद हमेशा से बीजेपी समर्थक रहा है, इसीलिए सभी अपने घरों में चुप बैठे रहे। जब नेहरु रोड, किराना व लोहाई रोड को नापने की नौबत आई तो नेतागण निकल पड़े। कुछ तो विरोध करना ही था, वो आज करने की कोशिश की गई। कुछ प्रश्न है जिनका उत्तर प्रतिनिधियों को देना पड़ेगा। बिना सोचे समझे ऐसी कार्यवाही जिसका असर जन जन की रोजी रोटी पर पड़ने वाला हो, जनता के साथ खड़े हो, कोई विरोध क्यों नहीं किया? आज भी सभी सीन से गायब है। अतिक्रमण है कहकर शहर उजाड़ने करने की हिमाकत कैसे की जा सकती है? अगर ऐसा है तो जो अधिकारी व जनप्रतिनिधि इसके लिए जिम्मेदार थे, क्या उन पर कोई कार्यवाही की गई? आज भी सभी सीन से गायब है। हाँ, सोशल मीडिया पर सभी हाजिर है। इस तोड़फाड़ से होने वाले नुकसान का आंकलन किया जाए तो कहा जा सकता है कि शहर में लोगों का फोकस चौक से हटकर आवास विकास के चारों ओर शिफ्ट होने वाला है। लोगों ने अपनी जिंदगी की कमाई इस तोड़फोड़ में गंवा दी है। शहरी अर्थशास्त्र जानने वाले से पूछा जाए तो पहले कृषि से संबंधित विकास, आलू के उचित दामों के प्रबंध पर काम होना चाहिए था, लेकिन खेती अभी भी भाग्य भरोसे है। एक लिहाज से कहा जाए तो मौजूदा पीढ़ी बर्बादी के कगार पर पहुंचा दी गई है। शहरों की सफलता के लिए पहले कामकाज व रोजगार की सुविधाएं प्रदान करने की भरपूर व्यवस्था होनी चाहिए थी। शहर के बाहर आवागमन शिफ्ट कराने के लिए काम होना चाहिए था। इससे शहरी क्षेत्र पर आबादी का घनत्व कम होता, तब जाकर शहर को मैनेज करना आसान हो जाता। औसतन साठ साल के आसपास की एक पीढ़ी होती है। आने वाली अगली पीढ़ी कहाँ जाएगी कोई नहीं जानता। लेकिन अब पछताए का होत जब चिड़िया चुग गई खेत।
अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएं।